हेलो फ्रेंड्स तो ये है कोलियस जो मेरे पास कई तरह के हैं, तीन चार तरह के हैं। तो इसके लिए तो पहले से मैं मिट्टी सब गमले में भर रखी हूँ। समर स्टार्ट होने से पहले मैं मिट्टी एक साथ ही बना के भर लेती हूँ, जिसमें कंपोस्ट गार्डन सॉइल जो नॉर्मल सॉइल होती है और उसमें कम बालू रख के और सबको आराम से मिक्स करके मैं भर लेती हूँ। उसके बाद मैं लगाते रहती हूँ। तो कोलियस का ये मेरे पास एक पीले रंग का है, मैं आपको दिखाने के लिए ये बना रही हूँ वैसे। तो ये कटिंग करके आप किसी भी अच्छे से तैयार मिट्टी में आप लगा दो। और लेकिन बस ध्यान रखना ये होता है कि शाम का समय हो, रात में लगाओगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर आप दिन में लगाते हो तो धूप में रखोगे तो वो कभी नहीं लगेगा। कभी भी पौधे को रात में लगाना होता है या शाम के समय, और उसमें पानी डाल के तीन चार दिन तक ठंडे जगह पर रख दो, धूप में बिल्कुल भी मत रखो। तीन चार दिन या एक हफ्ता आप रख सकते हो। तो इसे कटिंग करके और इस मिट्टी में लगा देनी होती है और ये आराम से लग जाती है। ये मेरे पास रेड कलर की कोलियस है, एक ये येलो है और एक ये है तीसरी, ये एक चौथी, पांच तरह के हैं मेरे पास कोलियस। और ये बहुत सुंदर सा दिखता है, गर्मी में पूरा गमला भर आता है और बहुत जल्दी ग्रो करता है। लेकिन कुछ बातें यही है कि ध्यान रखनी होती है, आप ठंडे में धूप में बिल्कुल भी मत रखना। तो ये मेरा एक पॉट है जिसमें मैं इंग्लिश आईवी, कुछ पोटुलाका और ये बैगन और ये कुछ पौधे लगा रखी हूँ। फिर मैं प्लांट में, फिर कंटेनर में मैं प्लांट करती हूँ इन सबों को। तो ये कोलियस है जो कि समर के लिए बहुत ही सुंदर तैयार होता है और इसमें भी मैं लगा रखी हूँ, वही वो क्रीपर है। तो ये आराम से लग जाती है। जैसे ये हो गया, इसके कुछ पत्ते तोड़ तोड़ के और आराम से मिट्टी में डाल दो। लेकिन कुछ चीज़ें वही है कि ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी मत करना, पानी ज़रूरी है। और रात ठंडे में ही रखना आप, और रात को ज़रूर, रात को पानी देना पौधे में ज़्यादा बेटर होता है। तो रात को पानी आप डाला करो तो बहुत सुंदर पौधे ग्रो करता है। और मेरा विदाउट केमिकल है, ऑर्गेनिक खाद ही मैं डालती हूँ। जो किचन वेस्ट होता है उसे मैं पानी में रात भर डाल के छोड़ देती हूँ। फिर सुबह मैं सूर्योदय से पहले ही मैं डालती हूँ उस सब पौधे में। तो लिक्विड खाद प्लांट बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो मेरा बस यही है, आप देख सकते हो कितना हेल्दी प्लांट है मेरा, जिसमें ऑनियन पील्स के पानी होते हैं जो उसे मैं दो दिन छोड़ देती हूँ। ये भी पोर्टुलो पोर्टुलाका है और इसे मैं छोड़ देती हूँ दो तीन दिन पानी में, फिर मैं डाल देती हूँ। अभी गर्मी है तो उसमें मक्खी हो जाती है तो मैं छोड़ ही देती हूँ रात भर और सुबह डाल देती हूँ, या नहीं तो शाम को डालती हूँ।
जो कि पौधे के लिए बहुत ही सुंदर है। ये एक सेक्युलेंट है तो ये भी साथ में ग्रो कर रहा है तो इसमें भी मैं ऐसे ही तैयार करती हूँ, तीन चार तरह के पौधे लगा के एक साथ, फिर मैं उसे अलग अलग करती हूँ। तो कोलियस कोलियस बहुत ही सुंदर, कोलियस और पोर्टुलाका बहुत सुंदर है, जो कि गमला भर जाता है और सुंदर बहुत लगता है। और वो होता है, ये इसे मैं डॉगी खा गया तो मैं वही सोच के परेशान हो रही थी। इसका डॉगी ऊपर का पार्ट ही खा गया है तो पता नहीं क्या करता है रात को। और ये कोलियस तो ज़रूर ही अपने गार्डन में होनी चाहिए। Thank you.